नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg। दोस्तों, सुबह सुबह सोकर उठने के बाद सबसे पहले आप क्या करते हैं? चलिए हम आपको बताते हैं क्या करें कि आपका पूरा दिन बेहतर हो और जीवन में सुकून आ जाए। सबसे बड़ा है सुकून। भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में अगर सुकून के दो पल व्यतीत कर लेते हैं तो वही हमारे लिए बहुत बड़ा राजयोग हो जाता है। दोस्तों, सबसे पहली बात, आप बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सुबह सुबह उठकर सबसे पहले आईने में अपना फेस देखते हैं। नहीं, ये सबसे बड़ी भूल है। कभी भी आईने में अपना फेस मत देखें सुबह सबसे पहले उठने के बाद। देखिए, आपके लिए लकी बहुत कुछ हो सकता है, किसी भगवान की तस्वीर, किसी भगवान की पेंटिंग, आपके अपने, आपके बच्चे, आपके वाइफ, हस्बैंड, आपके माता पिता, कोई तो लकी होगा, उनका चेहरा देखें। दूसरी बात, हमने कहा आईना नहीं देखने, क्यों? क्योंकि आईना नकारात्मक शक्तियों को सोख लेता है। तभी तो हमारे वास्तु में या ज्योतिष में कहा जाता है रात में आईना ढक कर रखना चाहिए। और रात में जो तमाम नकारात्मक चीज़ों को आईना सोख कर रखा है, आप अर्ली मॉर्निंग उसमें अपना चेहरा देखते हैं तो हो सकता है उधर से आपके चेहरे में कुछ आ जाए, आप तनाव में रहें। तो पहला काम आपको यही करना है, आपके लिए जो लकी है उसका चेहरा देखिए, उस चीज़ को आप देखिए। वैसे कहा जाता है शास्त्र में, अगर सुबह सुबह सोकर उठने के बाद दही, घी, शहद का दर्शन हो तो अति शुभ होता है। प्रभु के दर्शन होने तो शुभ होता ही है, गाय के दर्शन भी अच्छे होते हैं। आपके लिए जो लकी है आप उसी का दर्शन करें। दूसरी बात, बेड पर ही बैठे बैठे अगर संभव हो तो एक बार अपने भगवान को प्रणाम जरूर करें, हे प्रभु आपको नमस्कार है, हमारा दिन शुभ जाए। अगर आप धर्म में विश्वास रखते हैं तो अपने हथेलियों को देखें, दोनों हाथों को रगड़ें, फिर फेस में लगा लें। अब आप अपने फेस में इस इत्मीनान से बैठ जाइए बेड में। अब देखिए आपके, देखिए हमारे नाक में दो छेद होते हैं और दोनों नाक से एक ही समय में हम सांस नहीं लेते। एक नाक, आप एक साइड के नाक दाब के देखिए कि किस साइड के नाक से आप सांस ले रहे हैं, दाहिने साइड से या बाएँ साइड से। वैसे तो एक अवस्था ऐसी भी आती है कि जब हम दोनों नाक से बराबर से सांस लेते हैं, लेकिन फिर भी आपको पता चल जाएगा। अब जिस नाक से आपकी सांस चल रही है उस पैर को बेड के नीचे सबसे पहले रखें और फिर देखिए आपका पूरा दिन कितना अच्छा गुजरता है। आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा इस दिन कैसा गया। अब हम आगे क्या बताते हैं। अब आप सबसे पहले तो आपका जो मेन डोर है, मुख्य दरवाज़ा, उसको खोलने के बाद लोटे में रात में ही पानी रख लें, एक लोटा किसी भी लोटे में या मग में ही रख लें, वो भी चलेगा। सुबह सुबह जब दरवाज़ा खोलते हैं सबसे पहले दोनों साइड चौखट में पानी डालें, थोड़ा थोड़ा। और ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है, आपको थोड़ा थोड़ा पहले दाहिने साइड फिर बाएं साइड, अंदर की ओर से ही खड़े होकर डालना है, बाहर नहीं निकलना है। अब शनिवार और रविवार के दिन आप क्या करेंगे, मुख्य दरवाजे को धो देंगे।
यानी अगर किसी ने आपके घर में कोई तांत्रिक क्रिया किया होगा या किसी ने कोई नज़र दोष लगाया होगा तो वो वापस उसी के पास चला जाता है, ऐसा हमारा ज्योतिष कहता है। तो आपको बाल्टी मग में रखिए, बाहर मेन डोर के बाहर जो वाला एरिया है, अगर आप फ्लैट में रहते हैं तब क्या करेंगे, तब ऐसे में थोड़ा थोड़ा ही सही पर पानी ज़रूर डालिएगा कि पूरा चौखट आपका भींग जाए। ऐसा करना बहुत उत्तम रहेगा। अब उसके बाद आप पूरे घर में डेली रूटीन में काम कर सकते हैं। और पोछा जब लगवाते हैं घर में तो बृहस्पतिवार को दिन पोछा मत लगवाइएगा और बाकी दिनों में पानी में नमक डाल के पोछा लगवाइए। और अगर आपको लगता है आपका गुरु गड़बड़ है, धन की समस्या है, धन की परेशानी है, घर में शादी विवाह या मांगलिक कार्य नहीं हो पा रहे हैं, तब पोछे वाले पानी में एक चुटकी नमक, एक चुटकी हल्दी, यानी दोनों बराबर मात्रा में डाल के घर में, पूरे घर में पोछा लगवाएं। लेकिन गुरुवार के दिन मत लगवाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपके घर में पूजा पाठ तो होता ही होगा, तो जब भी पूजा करते हैं सुबह शाम दोनों बेला तीन तीन बार शंख बजाने का अभ्यास कीजिए। यानी तीन बार सुबह शंख बजाइए तीन बार और शाम में भी तीन बार। ऐसा करने से वास्तु दोष दूर होता है और जीवन में माँ लक्ष्मी का आगमन भी होता है। घर में बिना मतलब के वाद विवाद, झगड़े, लड़ाइयाँ मत कीजिए। छोटी छोटी बातों को इशू बनाकर लंबा खींचना ज़रूरी नहीं है। देखिए, आप किसी के घर जाएंगे, आपके आपके वहाँ गए हैं, आप देखते हैं वो लोग आपस में लड़ रहे हैं, आपको तो अच्छा फील नहीं होगा। ठीक उसी प्रकार आपके घर में माँ लक्ष्मी आती हैं, ये आप ध्यान रखिए। देवता आते हैं, भगवान आते हैं। अब आप झगड़े लड़ाई कर रहे हैं तो भला भगवान आपके घर में क्यों रहेंगे? इसलिए घर को हमेशा ही सुगंधित बनाए रखें और घर का वातावरण बहुत ही हल्का रखें कि जैसे आनंद की अनुभूति हो। आप कहीं भी घर से बाहर जाते हैं, आपके बच्चे हैं, स्कूल जाते हैं, आपके पति हैं, व्यवसाय करते हैं, ऑफिस जाते हैं, आप एक काम करें, आप महिला हैं, ये सभी दायित्व तो आपके ऊपर है कि आप अपने लोगों को सुरक्षित बनाए रखें। करेंगे क्या? अब नहा लिए, किसी भी व्यक्ति को घर से बाहर जाने के पहले अपने मुख्य दरवाजे पर दाहिने साइड ग्लास है, मग है, बाल्टी है, जो भी मिले उसमें पानी भर कर रख दे और जब सब लोग घर वापस आ जाएं शाम में, तब उस पानी को किसी पौधे में डाल दें। ये सुरक्षा कवच है, आपके घर के सदस्य सुरक्षित घर वापस आएंगे। अगर आपको लगता है आपके बहुत दुश्मन हैं, बहुत शत्रु हैं, तब क्या करेंगे? तब ये भी हम महिलाओं के जिम्मे नहीं, पुरुष के भी जिम्मे देते हैं। देखिए, आपके घर में माँ दुर्गा की तस्वीर होगी, पार्वती जी की होगी, किसी भी रूप में देवी की तो तस्वीर होगी ही, आप पूजा करते होंगे। आप एक अभ्यास बनाएं, दो लौंग नियमित रूप से माँ दुर्गा को अर्पित करें। जैसे आपने आज अर्पित किया है तो उसे कल उठाएं और घर से जो आपके घर के मेंबर हैं, यानी जो मुखिया हैं।
निकलते हैं तो उस दोनों लौंग को उन्हें दे दें। एक लौंग पॉकेट में रख लें, एक लौंग मुंह में रख लें और घर से प्रस्थान करें। ये शत्रु आपका चाह कर भी कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा और ये जो दूसरा लौंग पॉकेट में है उसे भी चाहें तो बाद में खा सकते हैं। एक तरह से ये माँ का आशीर्वाद है। शत्रु हमेशा ही दबे रहते हैं और नियमित रूप से अगर माँ को लाल पुष्प अर्पित करते हैं, गुड़हल का पुष्प खासकर, तो शत्रु विरोधी शांत हो जाते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।